आज जहां करोना के संकर से देश और दुनिया जूज रही है और लोग घर की चारतिवारी में ही कैद होकर रहे गए हैं, इस करोना की वज़ा से समाजिक जीवन भी प्रभावित हुआ है शाहपूर के दुरगेला पंचायत के गाउं ठंबा में एक परिवार कोरोना की वज़ा से अपने बेटे की शादी नहीं करवा पाया हलांकि शादी की सभी तैयारियां पूरी हो गई थी, लेकिन साथ समंदर पाल सौधी अरब में बैठा लोग टाउन की वज़ा से उनका बेटा घर नहीं पहुँच पाया जिलाकांगरा के शहापुर की दुरगेला पंचायत के गाउं ठंबा में रोशनलाल ने अपने छोटे बेटे रोहित की शादी के लिए कई सपने संजोय थे रोशनलाल अपने इंजिनियर बेटे की शादी धुम धाम के साथ करना चाहते थे बारा अप्रेल को घर से बरात की तैयारियां भी मुकमल हो चुकी थी शादी के रस्मो रिवास की हर तैयारियां हो चुकी थी बस इंतजार था तो सिर्फ साथ समुंदर पार सौधी अरब में बैठे रोहित के आने का रोहित ने 25 मार्च तक फ्लाइट बुक करवा रखी थी बावजुदिस के देश और दुनिया में COVID-19 के संकट के चलते लॉकडाउन ना केवल रोहित के स्वदेश वापसी और दूलह बनने के सपने पर पानी फेर दिया बलकि रोहित के घरवालों की तमाम तयारियां भी ध जा जाता भले ही घर के किसी सगे संबंधी की मौत ही क्यों ना हो जाए बावजुदिस के कोरोना के संकट ने किसी भी धर्म और जाती की परंपराओं को भी हाशिये में समेट दिया है फिलहाल रोहित की शादी तो टल चुके है लेकिन परिवार के समक्ष अजब परिस्थि खड़ी हुई है शादी टली सो टली खरीदा हुआ समान भी स्टॉक करके रखा जा सकता है लेकिन गदी समुदाय से तालुक रखने के नाते समुदाय के रीती रिवाजों के मताबिक बेटे की शादी 28 और 29 वर्श की आयू में किसी भी सूरत में नहीं की जा सकती रोहित की उम्रे इस वक्त 27 साल है और कुछ महीनों के बाद रोहित 28 साल का होने वाला है ऐसे मैं अब ये शादी अगले 28 साल तक के लिए टलती हुई नजर आ रही है त्यारी नजर नजर विसादी की पूरी त्यारी थी नजर जी कपड़े और छे भी बढ़ाई थी लंगर के लिए नजर रासन भी पूरा लिया था लेकर हर चीज के त्यारी थी आज तो मेरी ब्राद जान जी जनाम मेर ना निमत देदी ओ सारी त्यारी कपड़े थे क्रहने थे सारी त्यारी यह थी ता पूरी फोल त्यारी ही दुदेवें अन जी चाहता है वीटा कर बेटा ठीक ठाक है ओ बीटी को जा रहे हैं ठीक है अदिवेर भी उसकती है अधिवेर भी उसकती है करने बेटा ठीक ठाक रहा हुदर पंचे साथ में नवाद हो सकती है जब घ्रावन ठीक हो जा ता आप है सकता है वह दोबई में है एच एच टी सी कॉंपनी में हूं दोबई में तो उनकी साथी थी आज तो अच्छी दूंदाम से मनाने जा रहे थ तो मेरा कहना है कि मैं एक मिना पहले चुटी लेकर आगया था और यहां पर पूरा काम कुम के लिए पूरा एक लम साफ़ाई के लिए घर रखा था तो हम लोग ने सोचा कि हाज चलो साधी करते हैं गर फिर लास्ट साधी थी मैं कि चलो दूंदाम से मनाते हैं उसके चलते सिटी चनल के लिए धरमशाला से नरिप जीत निपी की रिपोर्ट